गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज की जो मारी online classes है उसमें हम पढ़ेंगे class first और class first में हम EBS environmental science ठीके और environmental science में हम लोग पढ़ेंगे है first chapter about me अब जितने भी students है all students open your page number five page number five look at here chapter one about me about me means मेरे बारे में write down your details first जो हमारा topic है क्या है write down your details okay just to write down here your names address phone number date of birth blood group height in centimeter weight in kg ठीक है write down your details मतलब इसमें आपके बारे में लिखना है जैसा कि यह का यह जो चीज है आपको यह मैंने यहां पर blackboard पर लिखा है मैंने देखो write down your details तो write down your details में नेम इसमें जितने भी students है सबको अपना अपना क्या लिखना है नाम लिखना है जैसे मेरे बारे में मुझे details लिखनी है तो मैं अपने बारे में यहां पर नाम के लिखूंगा मेरा संजे ओजा ठीक है आप यहां पर दुश्रा के दे रखा है एड्रेस तो यहां पर एड्रेस में क्या डालूंगा मेरा एड्रेस है यहां पर प्लोट नमबर 31 मारूती नगर ठीक है चार बुजा यह मेरा एड्रेस हो गया फिर यहां पर फोन नमबर यहां पर आप लोगों क्या लिखना है आपके पैरेंट्स का यहां पर फोन नमबर लिखना है जैसे मेरा नमबर यहां पर क्या है 9, 4, 1, 3, 1, 0, 8, 1, double, 4 यह मेरा क्या हो गया? नमबर हो गया, ठीक है? फिर यहां पर देखो, date of birth तो date of birth, आप सबको अपने-पनी date of birth लिग नहीं है, ठीक है? जैसे मेरा है, 7, 7, 79 तो यह मेरा date of birth हो गया इसी तरह से, next है, blood group तो सबको अपना-पना blood group पता ही है, ठीक है? कोई A negative है, कोई A positive है, कोई B positive है, B negative है ठीक है? इस तरह से सबका अपना-पना blood group होता है तो यहां पर आपको क्या लेकना है? blood group, जैसे मेरा क्या है? B positive, तो यहां पर मैंने B positive कर दिया ठीक? next क्या है यहां पर? height तो आपकी जैसे height माल लो, अभी आप तो छोटे हो तो अभी आपके height कितनी होगी? approximately आपके 100 cm के आसपास होएगी 96 से 100 cm और मेरी कितनी होएगी? 176 से 180 cm होगी तो मैंने आप लिख दिया 176 cm ठीक है? 176 या फिर 180 cm ठीक है? अब इसी तरह से weight अब आपका वजन कितना है? वो यहां पर लिखना है जैसे कोई 10 kg का है, कोई 12 kg का है कोई 25 kg का है, कोई 30 kg का है ठीक है? अब जैसे मेरे 12 मुझे लिखना है तो मैं यहां पर क्या लिखूँँगा? मेरा weight लिखूँँगा तो मेरा बेट जिसमें मालों कितना है? 83 ठीक है? तो इस तरह से write down your details आपके बारे में पूरी यहाँ पर details आपको लिखनी है तो यह जित्ती भी details है इसे आप किसमें लिखोगे? अपने book के अंदर ही करना है आपको ठीक है? copies में आपको नहीं लिखना है इसको ठीक है? notebook में write down नहीं करना है just to write down here in your book ओके? so today is your homework ओके? यह आज का क्या है? आपका homework के ही है तो आप सब भी इसको करोगे और फिर whatsapp पे मुझे send करना फिर मैं चेक कर दूँगा ठीक है? इसके बाद हम कल करेंगे meet my family अर्थात मेरी family से मिलो कि मेरे पापा का नाम क्या है? मेरी ममा का नाम क्या है? ठीक है? इसके बारे में कल हम पढ़ेंगे ओके students have a nice day